हेलो दोस्तों, welcome back to new video. Friends, क्या आप लोगों के फ़ोन के भी स्पीकर से साउंड नहीं आ रहा है, यानी कि आपके फ़ोन में भी स्पीकर का प्रॉब्लम आ रहा है? जैसा कि हमारे एक सब्सक्राइबर ने कमेंट किया है कि उनके फ़ोन के स्पीकर से साउंड नहीं आ रहा है और उनके फ़ोन में साउंड बिल्कुल ही नहीं आ रहा है, स्पीकर का प्रॉब्लम आ रहा है। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि अगर आपके फ़ोन का स्पीकर डैमेज है या फिर कोई प्रॉब्लम है तो आप कैसे अपने फ़ोन के स्पीकर को टेस्ट करेंगे, चेक करेंगे। और साथ में ये भी बताऊँगा कि इस तरह के प्रॉब्लम को आपके फ़ोन में कैसे फिक्स करना है, कैसे अपने फ़ोन के स्पीकर को क्लीन करेंगे, क्या प्रॉब्लम है जिसके कारण ऐसा प्रॉब्लम आ रहा है, सब कुछ आपको इस वीडियो में बताएंगे। सो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो को लाइक कर देना और चैनल पर नहीं होगा तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और साथ में बेल आइकन प्रेस करके ऑल पर सेट कर लेना। चलिए आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। सो दोस्तों, यहाँ पर सबसे पहले मैं आपको एक कोड बताऊंगा, उस कोड को आपके फ़ोन में डायल करना है और उस कोड को डायल करने के बाद अपने फ़ोन में स्पीकर को टेस्ट करेंगे आप। अगर आपका फ़ोन का स्पीकर सही है तो वहाँ पर आप टेस्ट कर लेंगे और टेस्ट में पास हो जाएगा तो वहाँ पर आपका फ़ोन का स्पीकर सही है ये आपको पता चल जाएगा। तो चलिए सबसे पहले हम अपने फ़ोन के स्पीकर को टेस्ट करते हैं, फिर आपको बताऊँगा कि किस तरह से इस प्रॉब्लम को फिक्स करना है अगर आपके फ़ोन में इस तरह के प्रॉब्लम आ रहे हैं तो। चलिए यहाँ पर हम अपने फ़ोन के डायलर को ओपन कर लेते हैं। आप लोग भी अपना डायलर को ओपन कर लीजिए और यहाँ पर आपको एक कोड को डायल करना है, star hash eight seven hash. इस तरह से आपको कोड डायल कर लेना है। और जैसे ही आप कोड को डायल कर लेंगे यहाँ पर आपको बहुत सारे नोटिफिकेशन आना स्टार्ट हो जाएगा। इसको आपको ऐसे ही छोड़ देना है अभी। और यहाँ पर आपको इस तरह का इंटरफेस देखने के लिए मिलेंगे। यहाँ पर आपको क्लिक करना है करेक्ट के ऑप्शन पर। यहाँ पर आपको देखने के लिए मिलेगा करेक्ट। यहाँ पर आप जैसे ही क्लिक करते हो उसके बाद आपको इस तरह का इंटरफेस देखने के लिए मिलेगा। यहाँ पर आपको ऊपर के साइड आपको एक मैनुअल टेस्ट का ऑप्शन देखने के लिए मिलता है। ऑटोमेटिक टेस्ट पर नहीं क्लिक करना है आपको, मैनुअल टेस्ट के ऑप्शन पर आपको यहाँ पर क्लिक करना है। और जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करते हो यहाँ पर आपको देखने के लिए मिलते हैं कुछ ऑप्शंस। यहाँ पर आपको एक स्पीकर का ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा। यहाँ पर आप देख सकते हो स्पीकर, आपको क्या करना है, यहीं पर क्लिक करके अपने फ़ोन के स्पीकर को चेक करना है। तो यहाँ पर आप जैसे क्लिक करेंगे आपको एक साउंड सुनाई देगा। अगर ये साउंड आपके फ़ोन में लाउडली आ रहा है तो आपका स्पीकर सही है। अगर आपके फ़ोन से बहुत ही कम आवाज़ आ रहा है फिर भी आपका स्पीकर सही है, बट आपके फ़ोन में कुछ जंग लग चुके हैं और कुछ डस्ट चले गए हैं आपके फ़ोन के स्पीकर में, जिस कारण से आपको इस तरह के प्रॉब्लम आ रहे हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पर क्लिक करके इसे चेक करेंगे। तो यहाँ पर आपका फ़ोन का स्पीकर कैसा है, कैसा काम कर रहा है, आपको चेक कर लेना है। अगर साउंड आ रहा है तो बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं आ रहा है तो आपको पता हो जाना चाहिए कि आपकी फ़ोन का स्पीकर ही डैमेज हो चुका है। अगर आपके फ़ोन से साउंड आ रहा है तो यहाँ पर करेक्ट के ऑप्शन पर क्लिक कर दीजिए और नहीं आ रहा है तो यहाँ पर एरर के ऑप्शन पर क्लिक कर दीजिए। तो यहाँ पर हम करेक्ट के ऑप्शन पर क्लिक कर लेते हैं क्योंकि मेरे फ़ोन के स्पीकर से साउंड आ रहा है। तो यहाँ पर करेक्ट के ऑप्शन पर क्लिक कर लेंगे और यहाँ पर जो हमारे फ़ोन का स्पीकर है यहाँ से इस तरह से आप चेक कर सकते हो कि आपका फ़ोन का स्पीकर डैमेज है या फिर आपके फ़ोन का स्पीकर में कुछ प्रॉब्लम आ चुका है। तो चलिए यहाँ से हम बैक चलते हैं। यहाँ पर हमारा जो टेस्ट है कंप्लीट हो चुका है। और गाइस यहाँ पर ये एप्लीकेशन आपका फ़ोन में रन करते रहेगा। इसको ऑफ करने के लिए आपको वापस से जाना होगा डायल पैड में और सेम कोड को यहाँ पर आपको डायल करना है। और करने के बाद आप यहाँ पर आएंगे तो करेक्ट के ऑप्शन पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको क्विट एप्लीकेशन के ऑप्शन पर यहाँ पर आपको क्लिक करना है और इस तरह से आपको इस एप्लीकेशन को क्विट कर देना है पहले अपने फ़ोन से। तो चलिए अब बात कर लेते हैं कि अगर हमारे फ़ोन के स्पीकर से थोड़ा थोड़ा साउंड आ रहा है या फिर बहुत ही कम साउंड आ रहा है तो उसको कैसे फिक्स करना है। तो उसको करने के लिए सबसे पहले आपको एक एप्लीकेशन की ज़रूरत पड़ेगी। एप्लीकेशन का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में या फिर कॉमेंट पिन में मिल जाएगा। वहाँ से जाकर आप इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना। डाउनलोड करने के बाद आपको एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है अपने फ़ोन में। तो यहाँ पर जो हमारा एप्लीकेशन है स्टार्ट होना शुरू हो जाता है इस तरह से, और यहाँ पर थोड़ा सा टाइम लग सकता है। यहाँ पर आपको इस तरह से ओपन हो जाएंगे तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा क्लीन स्पीकर। यहाँ पर आपको क्लिक करना है, इस ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है क्लीन स्पीकर के ऑप्शन पर। और जैसे ही आप क्लिक कर देंगे यहाँ पर आपका क्लीनिंग स्टार्ट हो जाएगा और इसमें आपको कुछ समय लग जाएंगे, तो आपको वेट कर लेना है। वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना, क्योंकि आगे आपको एक और पॉइंट बताने वाले हैं। आपको इसको अच्छे से वेट करना है जब तक ये क्लीन नहीं हो रहा है। तो जब तक आपका क्लीन होगा आपको अच्छे से वेट कर लेना है, इसको क्विट नहीं करना है आपको। जब आपका क्लीनिंग कंप्लीट हो जाएगा तो कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको देखने के लिए मिल जाएगा। इसको आपको फिर से स्टार्ट करना है, 2 से 3 बार आप अपने फ़ोन में इसको स्टार्ट करना है। आपके फ़ोन में बहुत ज़्यादा वाइब्रेशन भी आएगा, तो आपको बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेना है। ये आपके फ़ोन का स्पीकर को क्लीन करने के लिए काम करता है, तो आपको कर लेना है 2 से 3 बार इसको फिर से रीस्टार्ट पर क्लिक करके कर लेना। और यहाँ से हम बैक चलते हैं और अभी मैं आपको एक और पॉइंट बताने वाला हूँ, जैसे कि मैंने आपको बताया था वीडियो में अभी थोड़ी देर पहले। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, अपने फ़ोन में जो साइलेंट मोड होता है उसको आपको 2 से 3 बार इनेबल और डिसेबल करना है। कई बार हमारे फ़ोन में साइलेंट मोड एक्टिव होता है, बट हमें दिखाई देता है कि हमारे फ़ोन में ऑफ है। ऑफ होने के बाद भी हमारे फ़ोन में एक्टिव होता है, जिसके कारण हमारे फ़ोन में साउंड आना बंद हो जाते हैं। तो आपको क्या करना है, साइलेंट मोड को 2 से 3 बार ऑन एंड ऑफ करना है और इस तरह से आप इन पॉइंट्स को अप्लाई करके अपने फ़ोन में इस तरह के प्रॉब्लम को फिक्स कर सकते हो। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल पर नहीं होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। चलिए मिलते हैं एक नए वीडियो में।